Hello guys, welcome to the Aarohan Civil Service Institute. तो गाइस आज हम डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे सेवनटीन्थ ऑफ मार्च का The Hindu एडिटोरियल। तो काफ़ी अच्छे आर्टिकल्स आए हैं आज, दो आर्टिकल आए हैं, डिस्कस करेंगे अच्छे से। बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल आया है कि यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, तो इसको मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसको लिख सकते हैं आंसर राइटिंग में, और डिस्कस भी करेंगे हम इसे काफ़ी अच्छे से। तो पहला आर्टिकल देखते हैं हमारा आज का, responsible AI the need for ethical guard rails. तो ये बेसिकली जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात की जा रही है इसमें। तो इसको मैंने थोड़ा सा लिखने की कोशिश की है आंसर राइटिंग फॉर्म में, आप कैसे लिख सकते हैं इसे, तो मैं आपको बताऊंगा उसे। तो चलिए चलते हैं हमारी स्लाइड के ऊपर। सो हेयर, तो पहले गाइस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होती क्या है ये मैं आपको बताना चाहूंगा। तो basically it is the action action of machine accomplishing the tasks that have historically required human intelligence. तो बेसिकली अभी जो काम मशीनों से होते हैं, अभी जो पहले हिस्ट्री में ह्यूमन के द्वारा किए जाते थे, अभी मशीनों से होने लगे हैं। तो उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का काफ़ी बड़ा काम है यहाँ पे, बहुत ही बड़ा हाथ है यहाँ पे। तो अभी मशीनों से के द्वारा जो काम हो रहे हैं उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही है बेसिकली। तो यही बताया जा रहा है कि जो मशीनों से काम होते हैं उसमें हम कोड वगैरह लगाते हैं, जो एल्गोरिदम वगैरह लगाते हैं वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा ही होता है। It includes technologies like machine learning, pattern recognition, big data, neural network, self algorithm, etcetera. तो गाइस हम इसमें करते क्या हैं, जैसे कि हमारा एक कैलकुलेटर भी होता है, साइंटिफिक कैलकुलेटर, उसमें हम एल्गोरिदम फीड कर देते हैं तो उस हिसाब से वो काम करता है। ऐसी मशीन्स होती हैं लाइक फैक्ट्रीज में बहुत बड़ी बड़ी मशीन्स होती है, सीएनसी मशीन कहा जाता है उन्हें, उनमें हम वगैरह कोड वगैरह कोड कर देते हैं और कोई भी मटेरियल को हमको कट करना है तो हम उसको उस तरह से कमांड दे सकते हैं, और वो सब होता है यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा। उसी की बात की जा रही है यहाँ पे कि जो काम पहले ह्यूमन करता था अभी मशीनों के द्वारा हो रहा है, तो वो सब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा ही हो रहा है। तो इन्होंने एग्जांपल दी भी, भी दी है, Facebook list of suggested friend for its users. जो हम फेसबुक लिस्ट पे हमें कई बार सजेशंस आते हैं कि ये आपके फ्रेंड आप ये कर सकते हैं, उनको कैसे पता चलेगा कि आपको सजेशन कैसे देते हैं। वो बेसिकली जो जिन, आपके जिनके साथ आप एक फ्रेंड्स के साथ आप ऐड हैं और उनके आगे, आगे फ्रेंड्स हैं, तो वो आपको सजेशन देगा कि आप, आप इस बंदे के साथ फ्रेंड हो, इसके आगे ये फ्रेंड है, तो ये आप इसको भी फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज सकते हो। बेसिकली आपको सजेशन देता है। तो पॉपअप पेज आता है बेसिकली। तो वो सब कैसे होता है यहाँ पे, उसमें सारा कुछ जो है बेसिकली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ही काम है। Telling about an upcoming sale of favourite brand of shoes. यहाँ पे कई बार आप देख रहे होते हैं कि आप फेसबुक वगैरह चला रहे हो या इंस्टाग्राम वगैरह चला रहे हो, तो वहां पे जो सेल का होता है पॉपअप आ जाता है, आपका फेवरेट ब्रांड शूज क्लॉथ्स का जो है ये वाली सेल लगने वाली है, आपके ऊपर वहां पे लिखा हुआ आ जाता है, तो आप वहां पे कर लेते हो। ये सब कैसे, कैसे होता है यहाँ पे, इसमें सब कुछ जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ही काम है।
That comes on screen while browsing the internet are the work of artificial intelligence. जब आप कुछ भी स्क्रॉल कर रहे हो तो वहाँ पे ऊपर नोटिफिकेशन आ जाता है, यहाँ पे कभी भी आपके फेवरेट शूज़ का, ब्रांड का, तो ये सब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा ही होता है। तो ये सब कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में था। अब इसके बाद यहाँ पे इसको कैसे बनाया गया, इसका क्या रोल है, इसका एवोल्यूशन कब हुआ, वो सब हम डिस्कस करेंगे। In the year 1956 American computer scientist थे एक जोहन मैकार्थी, यहाँ पे इन्होंने ऑर्गेनाइज की थी डा, डार्टमाउथ कॉन्फ्रेंस। वहाँ पे उन्होंने पहली बार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नाम का एक वर्ड बोला था। From then on the world world discovered the ideas of the ability of machines to look at social problems using knowledge, data and competition. तो उसके बाद से यहाँ पे वर्ल्ड ने डिस्कवर किया आइडिया यहाँ पे ability of machines to look at social problems, यहाँ पे नॉलेज के द्वारा, डेटा के द्वारा, कॉम्पिटिशन्स के द्वारा यहाँ पे काफी आइडियाज लाए गए कि कैसे हम मशीन्स को अच्छा कर सकते हैं उसके बारे में। तो यहाँ पे पहली बार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का नाम यहाँ पे 1956 में लिया गया था, इसे भी याद रखिएगा, ये वहाँ पे आर्टिकल में नहीं था। तो artificial techniques now have become an essential part of technology industry, helping to solve many challenging problems in computer science. तो अभी जो है आर्टिफिशियल टेक्निक्स जो है यहाँ पे एसेंशियल पार्ट बन गई हैं यहाँ पे बेसिकली हमारी टेक्नोलॉजी का, इंडस्ट्री का। तो काफ़ी मशीन्स जो है हर इंडस्ट्री में काम करती हैं, तो वो सब यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा ही चलती हैं। तो अभी हमें यार ये बहुत ही बड़ा एसेंशियल पार्ट बन गया है हमारी टेक्नोलॉजी का बेसिकली। तो from Apple Siri to self driving car, A L is progressing rapidly. यहाँ पे एप्पल के सीरी से self driving car like auto, auto पे लग जाती है कार, ऑटो ड्राइविंग, ड्राइविंग पे, वो सब कुछ यहाँ पे ए एल के द्वारा ही होता है। तो ए एल यहाँ पे बहुत ही प्रोग्रे-, रैपिडली प्रोग्रेस कर रही है हमारे लाइफ में। तो अभी अब यहाँ पे बताया गया है कि इंडिया और ए एल यहाँ पे एल्गोरिदम का क्या लिंक है, इंडिया में कैसे काम कर रहे हैं, इसके ऊपर हम कैसे डेवलप कर रहे हैं, वो सब कुछ बताया गया है। According to Canada based companies report, global algorithm, global AL report 2019, India stood at ninth position in terms of number of AL specialist working in the field. तो इंडिया यहाँ पे नाइन्थ नंबर पे रहा है, जिसमें कि जो बेसिकली जितने की ए एल स्पेशलिस्ट हैं वो काम कर रहे हैं किस देश में सबसे ज़्यादा, उसमें इंडिया में जो है नाइन्थ पोजीशन पे रहा है। यूएस, चाइना, यूके ने इस लिस्ट को टॉप किया है। यहाँ पे इंडिया यहाँ पे नाइन्थ पोजीशन पे रहा है, इसमें कि इंडिया में कितने स्पेशलिस्ट हैं जो इस फील्ड में काम कर रहे हैं उसके व्यू में। तो top ranked country in the report have many academic institutions with programs on AL. यहाँ पे जितने जिन्होंने इसमें टॉप किया है, यहाँ पे जिन इंस्टीट्यूशंस ने, जिन देशों ने, उनमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंस्टीट्यूशन है इस ए एल के ऊपर जो काम कर रहे हैं। बेसिकली ए एल के इंस्टीट्यूट्स हैं यहाँ पे बेसिकली ए एल को पढ़ाया जा रहा है, वहाँ पे ए एल को डेवलप किया जा रहा है, बेसिकली ये सब कुछ वहाँ पे हो रहा है। India on the contrary lacks the opportunity in the formal education in the data science, but is slowly trying to encourage the adoption of AL in the educational institute. तो इंडिया में यहाँ चाहे इंडिया इसमें थोड़ा सा लैक करता है यहाँ पे एएल में, आप जानते हैं एएल हमको कभी भी पढ़ाया नहीं जाता सब्जेक्ट, बेसिकली छोटी एज से नहीं पढ़ाया जाता। तो इंडिया इसमें धीरे धीरे काम कर रहा है अभी।
एंड इंडिया आल्सो यहाँ पे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में इस सब्जेक्ट को डाल रहा है। अभी यहाँ पे starting this year CBSE and an AL as an elective subject for ninth grade class यहाँ पे। तो सीबीएसई में यहाँ पे नाइन्थ ग्रेड क्लास को यहाँ पे जो है बेसिकली इलेक्टिव सब्जेक्ट में एएल को डाला गया है। ऑल्सो यहाँ पे आईआईटी हैदराबाद ने यहाँ पे बीटेक में यहाँ पे बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी में प्रोग्राम में AL becoming the first Indian education institute to do so. तो आईआईटी हैदराबाद ने यहाँ पे बीटेक में यहाँ पे पहली बार एएल को एक यहाँ पे सब्जेक्ट के रूप में डाला है और ऐसा करने वाला वो इंडिया का पहला इंस्टीट्यूशन बना है। तो उसके बारे में बात की जा रही है कैसे इंडिया में यहाँ पे जो है एएल का जो ग्रोथ है वो हो रहा है, धीरे धीरे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में इसको सब्जेक्ट की तरह डाला जा रहा है और ये काफ़ी अच्छी बात है। ऑल्सो यहाँ पे आईआईटी हैदराबाद ने बहुत सारे पॉपुलर एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम भी लाए हैं एएल के ऊपर। And it is estimated that AL will add 957 billion dollar to Indian India's GDP by the year 2035, boosting India's annual growth by 1.3 point. तो 2035 तक यहाँ पे एएल जो है बेसिकली इंडिया की जीडीपी में nine nine fifty seven billion dollar का यहाँ पे जो है इंक्लूजन कर सकता है और हमारी जीडीपी को है जो 1.3 परसेंट से आगे लेकर जा सकता है, ये यहाँ पे कहना है इनका। और ये काफ़ी अच्छी बात है, चाहे ये थोड़ा सा लेट होगा, 2035 तक बहुत टाइम है अभी, लेकिन ऐसा होगा हो तो बहुत अच्छा है, यहाँ पे इंडिया की जीडीपी काफ़ी ग्रो हो सकती है। तो उसी की बात की जा रही है यहाँ पे। और इसके बेनिफिट क्या हैं ये अभी बताएँगे हम। In policing, India still have a conventional policing. India में अभी भी यहाँ पे कोई खास होता नहीं है, लाइक हम सीसीटीवी कैमरा से कभी किसी को पकड़ते नहीं है वगैरह। यहाँ पे लगातार जो क्या होता है पुलिस वैसे ही पीछे जाती है चोर वगैरह के पॉलिसी, कन्वेंशनल बेसिकली जो वे है उसको ही फॉलो किया जाता है। AL based products open a new window opportunity to do predictive policing in India. तो उससे थोड़ा सा अच्छा काम हो सकता है पुलिस वालों के लिए, क्योंकि with the help of AI one can predict the pattern of crime, analyze a lot of CCTV footage which are available across the country to identify suspect. तो इससे क्या होगा कि आप सीसीटीवी कैमरा से फुटेज देख सकते हैं, क्राइम का जो पैटर्न है उसको एनालाइज कर सकते हैं यहाँ पे। एंड जो है basically all over the country जितने भी सस्पेक्ट हैं आप उनसो उनको देख सकते हैं एक बार में। यहाँ पे आप देखते हैं एएल, एएल में ये सब कुछ हो सकता है। हम कई बार देखते हैं, कई बार फिल्मों में भी देखते हैं हम, अगर हॉलीवुड की कोई फिल्म होती है तो बंदे क्या करते हैं कि यहाँ पे मान लीजिए कोई कैमरा लगा हुआ है स्टेशन के ऊपर, वहाँ से ही जो है कोई मान लीजिए आदमी पर शक है, उस आदमी को वहीं पे ही स्कैन कर लिया जाता है यहाँ पे बैठे बैठे ना, उस आदमी को पकड़ जाके हाथ तक लगाने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे वो अपने ऑफिस में बैठे बैठे उसको स्कैन कर लेते हैं और उसको डाटा के साथ अपने जो डाटा होता है उसके साथ एनालाइज करके यहाँ पे उस बंदे का क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक कर लेते हैं। तो ये सब कुछ इतना, इतना फास्ट हो जाता है यहाँ पे।
तो ये सब कुछ यहाँ पे एएल के द्वारा ही होता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है यहाँ पे, ये यहाँ पे इंडिया में हो गया तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी, इंडिया में जो क्राइम बहुत कम हो जाएगा। तो नेक्स्ट जो आ रहा है इन दी एग्रीकल्चर सेक्टर, इसका क्या जो बेनिफिट रहने वाला है वो बताया गया है। It has many users, for example it can solve sense one how much water the crop need. तो ये एग्रीकल्चर में हमको ये, हम इससे ये पता लगा सकते हैं कितने, कौन सी क्रॉप को कितना वाटर चाहिए, तो इससे हम जो वाटर वेस्टिंग उसको भी बचा सकते हैं। ऑल्सो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे जो है बेसिकली मोटर्स वगैरह लगाई जाती हैं। मान लीजिए किसी चीज़ का आपको किसी क्रॉप का टेम्परेचर एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे यहाँ पे कंट्रोल करना है, तो आप मोटर के साथ सेंसर लगा के एएल के साथ कंट्रोल कर सकते हो उसको। आप उसमें कोड डाल सकते हो कि जैसे अगर इसके ऊपर यहाँ पे इतने टेम्परेचर के ऊपर टेम्परेचर जाता है तो पानी के फुहारे अपने अपने आप चल जाएँ, और अगर उसके नीचे आता है तो वो बंद हो जाएँ। तो ये सब कुछ एएल के द्वारा किया जा सकता है। For solving complex issues like efficient utilization of available resources, analyzing the data, AL technology helps in analyzing the data. यहाँ पे हम डेटा को एनालाइज कर सकते हैं एंड इम्प्रूव कर सकते हैं efficiency of the system, like power management in cars, mobile devices, weather prediction, video image analysis. ये सब कुछ हम एएल के साथ कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे एएल के काफ़ी फायदे हैं जैसे कि आपने देखा। तो नेक्स्ट जो है यहाँ पे क्या प्रॉब्लम्स रहने वाली हैं एएल के साथ, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो पहली बात हो रही है प्राइवेसी की। The right to privacy is under threat, obviously considering the possibility of unauthorized access to one's online activity data. तो बेसिकली ऑनलाइन एक्टिविटी हम देखते हैं किसी की, तो ये अनऑथराइज्ड एक्सेस हो जाता है यहाँ पे, तो ऐसे इससे जो है प्राइवेसी हर्ट हो सकती है, इसका भी हमें ध्यान रखना है। But even in the case of an offline user, somebody who is deliberately decided to stay disconnected, the right to privacy is still under threat, like a disconnected user moving through a smart city. तो नेक्स्ट यहाँ पे बात हो रही है थोड़ी सी टेक्निकल टेक्नोलॉजिकल अनएम्प्लॉयमेंट की, कि जैसे हम अगर हम एएल के ऊपर ज़्यादा शिफ्ट कर जाते हैं तो यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट भी क्रिएट हो सकती है, क्योंकि ज़्यादातर मशीन्स आ जाएँगी, तो जो वहाँ पे ह्यूमन काम करते हैं वो यहाँ पे जो है अनएम्प्लॉयड हो जाएँगे। तो हमें इस तरह से यहाँ पे डेवलप करना है कि हमारे जो बंदे वहाँ पे काम कर रहे हैं वो भी अनएम्प्लॉयड ना हो और हमारी जो है बेसिकली मशीनरी भी आगे बढ़ जाए। तो हमें ऐसे काम करना है इसमें। AL technology revolution brings great opportunities for prosperity and growth, but it has to be ensured that the technology will be applied and used in the right direction. तो यहाँ पे अच्छी तरह से अप्लाई किया जाना चाहिए, राइट डायरेक्शन में अप्लाई किया जाना चाहिए, तो हम इसमें काफ़ी ग्रोथ कर सकते हैं, ये इनका कहना है। We can conclude that the growth of AL and AL based application should not be halted, but its growth and usage should be monitored and regulated at various levels.
तो ये यहाँ पे बात basically this is all about this article guys. आज का ये एएल का आर्टिकल था, मैंने आपको पूरा बता दिया आंसर राइटिंग भी आप कैसे लिख सकते हैं। पहले आप थोड़ा सा एएल के बारे में डिस्कस कर दीजिए, उसके बाद आप उसका कैसे उसको बनाया गया, कब उसका यहाँ पे लाया गया, एवोल्यूशन कैसे हुआ बेसिकली, उसके बाद इंडिया और एएल का क्या लिंक है, इसके क्या बेनिफिट्स रह सकते हैं, यहाँ पे इंडिया कैसे इसमें ग्रोथ कर रहा है वो बता दीजिए। उसके बाद इसके साथ जो प्रॉब्लम्स आने वाली हैं वो भी आप बता सकते हैं। तो इस तरह से आप इसमें आंसर राइटिंग कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा आर्टिकल था, मैंने डिस्कस कर दिया आपके साथ, तो इसे याद रखिएगा ये आर्टिकल कुछ खास नहीं है हमारे लिए आज का। बेसिकली एस सी एस टी के जो बेसिकली जो पोस्टर्स रह रही हैं उसको भरने की बात की जा रही है, यहाँ पे कुछ खास नहीं है हमारे लिए। रोबस्ट इकोनॉमिक रिलेशनशिप, यहाँ पे इंडिया और यूएस, यूएस और इंडिया की रिलेशनशिप के बारे में बात की जा रही है। यहाँ पे कैसे इंडिया और यूएस जो है बेसिकली ग्रो कर सकते हैं एक साथ। तो छह पॉइंट डिस्कस किए गए हैं इसमें। पहले डिफेंस के बारे में बात की गई है कि कैसे इंडिया डिफेंस का काफ़ी कुछ इंपोर्ट करता है यूएस के साथ। तो डिफेंस हम यूएस से काफ़ी कुछ, हमारे डिफेंस एग्रीमेंट भी बहुत हैं और हम यूएस से काफ़ी हथियार भी इंपोर्ट करते हैं। और हमारे यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, clean energy and climate change के ऊपर भी काफ़ी यहाँ पे एग्रीमेंट वगैरह कर सकते हैं। जैसे क्लाइमेट चेंज की वजह से बहुत कुछ होता है, अभी टेक्सास में एकदम से सर्दी पड़ गई थी, यहाँ पे काफ़ी कुछ होता है। इंडिया में अभी उत्तराखंड में वो डिजास्टर हुआ है, तो काफ़ी कुछ हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं हम अगर दोनों देश मिलकर काम करते हैं तो। जैसे इंडिया यहाँ पे ग्लोबल वैक्सीन का हब भी है, जैसे कि यूएसए जो है रिसर्च में हब है, यूएस रिसर्च करके एक अच्छी वैक्सीन बना सकता है, लेकिन उस वैक्सीन को बड़े लेवल पे बनाने में इंडिया काफ़ी माहिर है, क्योंकि इंडिया यहाँ पे जो है उसकी मैन्युफैक्चरिंग में हेल्प कर सकता है। मोबिलिटी ऑफ प्रोफेशनल लेबर, यहाँ पे दोनों तरफ से लेबर एक दूसरे की तरफ जा सकती है कि इंडिया में तो वैसे ही इंडिया की जो प्रोफेशनल लेबर है वो यूएसए में जाके काम करे, तो इससे दोनों देशों की बेसिकली काफ़ी हेल्प हो रही है। बेसिकली दोनों देशों के बारे में बात की जा रही है कि कैसे दोनों देश एक दूसरे के साथ मिलकर काम करके ग्रो कर सकते हैं, यही इसमें बात की जा रही है। So that's all about today's newspaper guys. काफ़ी अच्छे आर्टिकल्स थे हमने डिस्कस किए। तो एएल का आर्टिकल काफ़ी अच्छा था, ये पहले भी आ चुका है, तो आप मैंने आपको इसको पूरा बता दिया कि आप कैसे इसको आंसर राइटिंग में भी लिख सकते हैं। So that's all about today newspaper. Thank you guys.